हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कहते हैं ना कि भाई जब हमारा कोई फेवरेट शो होता है, हम उसे पूरे दिल से देखते भी हैं, सपोर्ट भी करते हैं और उनकी हमें हर अदा, हर जो भी दिखाया जाता है, सब चीज़ अच्छी लगती है। फिर चाहे स्टोरी खींच भी रही हो, लेकिन हम फिर भी उसकी तारीफ़ करेंगे, नहीं वो बहुत अच्छा है। ऐसे में कई शो देखे जाते हैं जो अच्छी टीआरपी तो नहीं दे रहे हैं, लेकिन फिर भी वो शो रनिंग में रहते ही हैं। ऐसे में ekta kapoor के काफ़ी शो जो हैं आप देख रहे हैं और वो इस टीवी इंडस्ट्री को काफ़ी मोस्ट पॉपुलर शो दे चुकी हैं। या कहें कि नई कहानी, नई शुरुआत या नई तरीके से जो है उन्होंने जो है टीवी को एक नई दिशा दी है। आजकल उनके शो इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर बात करें कि उनका nagin सिक्स काफ़ी बड़ा सफ़र कर चुका है और कलर पे सबसे अच्छी टीआरपी दे रहा है। ऐसे में सभी चाह रहे हैं nagin का फिनाले कब होगा। न्यूज़ तो यही है कि इसका अप्रैल में फिनाले हो जाएगा। बाकी सब कुछ कलर पे डिपेंड करता है। कलर को पता है Tejasswi Prakash is most popular actors in TV industry, तो वो उसे अपने चैनल का चेहरा बनाकर रखना चाहते हैं। शो को कई बार अंडर स्कैनर एक्सटेंशन दे चुके हैं, लेकिन फिर भी वो शो को बंद नहीं कर रहे हैं। शो की कई बार स्लॉट भी चेंज हुई है, लेकिन फिर भी वो शो को कुछ नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में जब हम देखते हैं कि हमारे शो की कहानी काफ़ी ज़्यादा खींच चुकी है, तो हम कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो है बोर सा होने लगते हैं। अब तो भाई आईपीएल आ रहा है, आ चुका है, तो ऐसे में स्लॉट क्या निकल कर आई है। अगर बात करें nagin की कल की स्लॉट निकल कर आई आपकी फोर्टी फोर फिफ्टी वन निकल कर आई है। कल की फोर्टी फोर फिफ्टी वन थी। अब बात करते हैं आज की स्लॉट जो निकल कर आई है वो फिफ्टी फाइव तक गई है, फोर्टी वन फिफ्टी फाइव तक गई है जो आज की स्लॉट है। तो ऐसे में उम्मीद है इसकी टीआरपी वन पॉइंट फाइव या वन पॉइंट सिक्स तक जा सकता है। आईपीएल का इतना बड़ा असर नहीं पड़ा है nagin पे, लेकिन फिर भी पहला जो इसमें इतना अच्छा ट्रैक दिखा रहा है कॉमेडी वगैरह, उसके हिसाब से कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ा है। तो ऐसे में आप क्या चाहते हैं, nagin और बड़ा सफ़र करे या अब इसका फिनाले हो जाना चाहिए? कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।